हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल Mahan Sir में। और दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं शाहजहां के बारे में। हमने इससे पहले की क्लासों में हमने अकबर को पढ़ लिया है, जहांगीर को पढ़ लिया है। आज हम पढ़ेंगे शाहजहां के बारे में। तो शाहजहां के बारे में पढ़ने से पहले आप लोगों को बता देता हूं कि शाहजहां का जो टाइम पीरियड है वो सोलह सौ सत्तावन से सोलह सौ सत्ताईस से लेके सोलह सौ सत्तावन तक रहता है। अब ये इसका ऐसा नहीं है कि सोलह सौ सत्ताईस में इसका जन्म हुआ है और सोलह सौ सत्तावन में इसकी डेथ होती है, ऐसा कुछ भी नहीं है। इसका परिचय पढ़ते हैं और सारी चीज़ें समझते हैं। क्या है, इसका जो जन्म होता है वो पाँच जनवरी पाँच जनवरी पंद्रह सौ बानवे को होता है। कहाँ पे होता है? लाहौर में होता है। पाँच जनवरी पंद्रह सौ बानवे को इसका जन्म लाहौर में होता है। और इसके जो पिता होते हैं वो जहांगीर होते हैं, क्योंकि ये जहांगीर का बेटा था। हमने पिछली क्लास में बात की थी, जहांगीर का बेटा खुर्रम होता है। चार बेटों की बात की थी जिसमें शहरयार था, परवेज था, ऐसे हमने चार चीज चार लोगों की बात की थी। तो उसमें आपका क्या था, ये खुर्रम खुर्रम जो था वो आपका क्या था, ये शाहजहाँ ही था। अब इसके जो पिता होते हैं वो पिता तो हमने देख लिए जहांगीर हैं। इसकी जो माता हैं वो जगत गोसाई हैं और ये राणा उदय सिंह की पुत्री हैं, जो कि मेवाड़ के राजा होते हैं, उनकी पुत्री होती हैं। क्योंकि हमने पढ़ा था जो जहांगीर थे उसकी कई शादियां हुई थी। एक तो ये जगत गोसाई से होती है, एक आपकी नूरजहाँ से होती है, तो ऐसे कई एक उसकी शादियाँ होती हैं। और इनके जो बचपन का नाम होता है ना, किनके बचपन का नाम, शाहजहां के बचपन का नाम। अब यहाँ पे एक चीज़ और भी देख लीजिए, मैंने यहाँ पे ये जो फुल नेम लिखा है तो फुल नेम भी आपको पता होना चाहिए कि इनका शहाबुद्दीन शहाबुद्दीन मोहम्मद शाहजहां होता है। जैसे कि हमने जहांगीर का पढ़ा था नूरुद्दीन मोहम्मद जहांगीर होता है। ऐसे ही हमने जहांगीर से पहले अकबर का पढ़ा था, जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर होता है। तो ऐसे ऐसे क्या है नाम होते हैं इनके, ये नाम भी आपको फुल पता होने चाहिए। तो बचपन का नाम आपका क्या है, इसका खुर्रम है। और खुर्रम ने ये जो खुर्रम इसका जो नाम पड़ता है ना, ये एक 1617 में एक अहमदनगर की संधि की वजह से पड़ता है। कैसे पड़ता है, मतलब खुर्रम खुर्रम जो है ये खुर्रम इसका बचपन का नाम होता है। क्या होता है, खुर्रम इसका क्या होता है, बचपन का नाम होता है। अब यहाँ पे जो सोलह सौ सत्ता सोलह सौ सत्रह लिखा है, अहमदनगर की संधि होती है, जिसमें इसका नाम क्या पड़ जाता है, ये आपका जो मतलब शाहजहाँ जो नाम पड़ता है वो आपका सोलह सौ सत्तावन की सोलह सौ सोलह सौ सत्रह की जो अहमदनगर की संधि होती है उसकी वजह से इसका नाम शाहजहाँ पड़ता है। मुझे यहाँ पे लिखना चाहिए था कि इसका नाम शाहजहाँ यहाँ से पड़ता है, वो मैं ये ऐड कर दूंगा। यहाँ पे सीधा एक एरो निकालूंगा, एक एरो इस तरह से निकाल के यहाँ पे ऐसे एरो निकालूंगा और वहाँ से क्या लिखूंगा, इसका नाम शाहजहाँ पड़ता है। तो राज्याभिषेक जो होता है इसका फिर कब होता है, इसका जो राज्याभिषेक होता है वो 24 फरवरी 1628 को होता है। क्यों? क्योंकि जहांगीर की मृत्यु आपकी 16 अक्टूबर, जहांगीर की जो मृत्यु 16 अक्टूबर 16 अक्टूबर को नहीं, लेकिन ये है कि उसकी सोलह सौ सत्ताईस में हो जाती है। कब हो जाती है? सोलह सौ में उसकी क्या हो जाती है, डेथ हो जाती है जहांगीर की। उसके बाद अब सोलह सौ सत्ताईस का वो लास्ट पीरियड ही चल रहा होता है, मतलब जैसे कि जैसे नवंबर दिसंबर का ऐसा मंथ चल रहा होता है तो उसमें इसकी डेथ होती है। उसके बाद जो चौबीस फरवरी को इसका क्या हो जाता है, चौबीस फरवरी सोलह सौ अट्ठाईस को इसका क्या होता है, राज्याभिषेक होता है किसका, शाहजहाँ का। और शाहजहाँ की जो शादी होती है वो सोलह सौ बारह में होती है। और अर्जुमंद बानो, अर्जुमंद बानो ये कौन है, अर्जुमंद बानो बेगम जो हैं, इनसे सोलह सौ बारह में इसकी शादी होती है और इन्हीं का नाम होता है मुमताज़ महल। इन्हीं का नाम क्या होता है, मुमताज़। जिनको मुम-, इनका नाम ही होता है मुमताज़। इनको नाम जैसे ओरिजिनल नाम तो अर्जुमंद बानो हो बेगम होता है, लेकिन एक और नाम इनको दिया जाता है जो नाम क्या होता है इनका, मुमताज़ होता है। और इनकी जो मुमताज़ की जो मृत्यु हो जाती है वो सोलह सौ इकतीस में होती है और इन्हीं की याद में, इन्हीं की याद में ताजमहल को बनाया जाता है, जो कि सोलह सौ तिरपन में जाके कंप्लीट होता है। ये सोलह सौ तिरपन में स्टार्ट नहीं किया था, सोलह सौ तिरपन में जाके बना था। अभी मैं आगे इसकी डिटेलिंग आपको बताऊंगा। और इनकी जो राजधानी थी वो दो थी, एक तो आपकी सोलह सौ अट्ठाईस में इसने क्या बनाई थी, आगरा, पहली राजधानी इनकी होती है सोलह सौ अट्ठाईस में। फिर दस साल बाद ये क्या करते हैं, सोलह सौ अड़तीस में अपनी राजधानी को दिल्ली बना लेते हैं और दिल्ली में ही रहना स्टार्ट कर देते हैं। तो वहाँ से इनका क्या होता है, शासन अपना चलता है। कहाँ से, दिल्ली से इनका पूरा का पूरा गवर्न होता है शासन। आगे बढ़ते हैं, आगे क्या होता है, जैसे कि शाहजहाँ के बारे में हमने जो इन्फॉर्मेशन है वो ली है। तो शाहजहाँ के क्या है, चार पुत्र थे। कितने पुत्र थे, चार थे। जैसे कि दारा शिकोह था, जिसका जो पंजाब वाला इलाका जो था वो दारा शिकोह को इसने दे दिया था। शाह शुजा था जिसको बंगाल वाला इलाका दे दिया था। औरंगजेब को दक्षिण वाला इलाका दे दिया था। साउथ इंडिया का जो टोटल आपका कब्जा था वो किसका था, औरंगजेब का था। और मुराद बख्श जो था ये गुजरात में शासन कर रहा था, तो इसको गुजरात वाला इलाका दिया था। अब आपस में इनके युद्ध भी होंगे, इनके बड़े सारे युद्ध होते हैं। किनके किनके युद्ध होते हैं, जैसे कि आपका दारा शिकोह, शाह शुजा, औरंगजेब, मुराद बख्श, इनका सभी का युद्ध होता है, आपस में युद्ध होंगे इनके। और इनकी जो तीन बेटियां थी शाहजहां की, क्या थी, तीन बेटियां थी, जिसमें जहाँ आरा थी, रोशन आरा थी और गौहर आरा थी। तो ये चार मतलब तीन बेटियां होती हैं। और ये जो इनकी होती है ये आपकी चौदहवीं संतान होती है। गौहर आरा क्या होती है, चौदहवीं संतान। और इस चौदहवीं संतान जब होती है इसी के टाइम पे क्या होता है, मुमताज़ की मृत्यु हो जाती है। मैं आगे इनकी भी बात लेके आया हूँ, तो वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। अब शाहजहाँ ने एक नगर बसाया था, शाहजहानाबाद नगर बसाया है। क्या बसाया है, शाहजहानाबाद एक नगर बसाया है। और अहमदनगर को इसने सोलह सौ तैंतीस में इसने अहमदनगर को जीता भी था। जैसे कि सोलह सौ सत्रह में इसने संधि करवाई थी, तो जहांगीर के काम मतलब टाइम पीरियड में कराई थी, तो इसका नाम शाहजहाँ पड़ा था, क्योंकि वहाँ पे इसका नाम खुर्रम था उससे पहले। लेकिन जब शाहजहाँ ने ये संधि करवाई थी अहमदनगर की, तब इसका नाम क्या पड़ा था, शाहजहाँ पड़ा था। और सोलह सौ छत्तीस में इसने गोलकुंडा को जीता था। किसको जीता था, गोलकुंडा को जीता था। और गोलकुंडा को जो गोलकुंडा में जो शासक था वो अब्दुल्ला शाह था। कौन था वहाँ पे शासक, अब्दुल्ला शाह था। और अब्दुल्ला शाह का एक वजीर होता है मीर जुमला।
मीर जुमला, मीर जुमला ने क्या किया, कोहिनूर हीरा शाहजहां को दिया था। तो जो कोहिनूर हीरा की हमने जो बात की है, कई चीज़ों में हमने बात की है। तो ये क्या है, काकतीय वंश के जो रुद्र प्रताप होते हैं वो किसको देते हैं, अलाउद्दीन खिलजी के काल में वो एक व्यक्ति होता है, क्या बोलता है उसका नाम, मलिक काफूर को मिलता है। तो ये मलिक काफूर से ये जो चलते चलते ये आपका हीरा कहाँ पे आ जाता है, ये आपका शाहजहां के पास आता है। और शाहजहां को कौन देता है, मीर जुमला देता है ये सास मतलब ये हीरा। तो आपको पता होगा कि ये कोहिनूर हीरा अब कहाँ पे, अब ये भारत में नहीं, अब ये इंग्लैंड के पास में है। आगे बढ़ते हैं, आगे क्या है, शाहजहां के समय विदेशी यात्री, शाहजहां के टाइम पीरियड में कुछ विदेशी यात्री आए, जैसे इटली के यात्री आए और फ्रांस के यात्री आए। यहाँ पे इंग्लैंड का कोई यात्री नहीं आया था। जो इटली का यात्री आया, एक तो पीटर मुंडी आया, एक निकोलस मानुची आया। तो ये दो यात्री इटली के आए थे और दो आपके क्या हैं, फ्रांस के आए थे। एक ट्रेबे ट्रेबनियर आया था, एक फ्रांसिस बर्नियर आया था। अब इनके बारे में देखिए, ट्रेबनर का था ये हीरे का व्यापारी था, और जो फ्रांसिस बर्नियर था ये शाहजहां का चिकित्सक बन के आया था, क्योंकि शाहजहां को बताते हैं कि उस टाइम पे एक बड़ी बीमारी हो गई थी और उस बीमारी को सही करने के लिए कौन आया था, ये फ्रांस से बर्नियर आया था, फ्रांसिस बर्नियर, जो इसने उसको इलाज भी किया था। एक फोड़ा टाइप का हो गया था उसकी पीठ में, और जब फोड़ा टाइप का हो गया था तो फ्रांसिस बर्नियर जब आता है, शाहजहां को देखता है, तो शाहजहां को देखकर ही बता देता है कि कि आपके पीठ पे जो है एक बहुत बड़ा फोड़ा है। और जब ये बात शाहजहां को सुनते हैं कि मतलब इसने बिना कुछ देखे, बिना कुछ हाथ, मतलब मेरा हाथ भी टच नहीं किया और मुझे देख के ही बता दिया कि मेरी पीठ में क्या है, एक फोड़ा है, मतलब उसके हाव भाव से उन्होंने बता दिया कि इसको दर्द हो रहा है, ये तकलीफ़ में है। तो वो जो हाव भाव उसके दिखे, और मतलब होता है ना जहाँ हमारा कहीं पे दर्द होता है तो हमारा हाथ वहाँ पे जाता है, मतलब ऐसा कुछ होता है। तो इस तरह से उसने बता दिया कि आपकी पीठ पे एक फोड़ा है। और ये बात सुन के शाहजहाँ को क्या हुआ, उसकी आधी तबीयत ऐसे ही ठीक हो गई कि मतलब ये ऐसा इंसान जिसने ऐसे ही बता दिया कि मुझे बीमारी क्या है, तब तो मैं ये मुझको ठीक कर ही देगा। तो ये चीज़ उसको क्या कहती है, बड़ा अच्छा लगता है। अब शाहजहाँ के काल में क्या है, वास्तुकला का स्वर्ण काल बोला जाता है। शाहजहाँ का जो टाइम पीरियड है वो वास्तुकला का स्वर्ण काल है, मतलब इसके टाइम पे सबसे ज़्यादा इमारतें बनी हैं, सबसे ज़्यादा बिल्डिंग्स, भवन, जो भी चीज़ें हैं वो इसी ने बनवाई हैं। जैसे कि आगरा का ताजमहल हुआ, दिल्ली का लाल किला हुआ, और दिल्ली में ही एक मयूर सिंहासन का इसने निर्माण कराया था। मोती मस्जिद जो कि आगरा में बनवाई थी, और आपकी क्या है, मोती मस्जिद आपकी क्या है, आगरा में बनवाई थी। शीश महल, दीवान आम व दीवान खास, ये सारी की सारी चीज़ें। शीश महल आपका कहाँ पे है, लाहौर में है, ये आपको पता होना चाहिए कहाँ पे है, लाहौर में आपका क्या है, शीश महल है। अब आगे देखिए इनके बारे में एक एक चीज़ को पढ़ते हैं। क्या है, आगरा का जो ताजमहल है इसके बारे में पढ़ते हैं। आप लोग इसमें इमेज में देखिए, सबसे पहले ये आपका क्या है, आगरा का ताजमहल है। इसको तो आपने बहुत बार इमेज में देखा होगा, लेकिन फिर भी देखिए क्योंकि देखना तो पड़ेगा ही।
अब ये जो है बेगम मुमताज़ की याद में बनाया गया है 1631 से लेके, क्योंकि 1631 में मुमताज़ की डेथ हो जाती है, तो 1631 में जब डेथ होती है तो उसी टाइम पे उनकी याद में ये बनाना स्टार्ट किया जाता है। और क्या बोलता हूँ मैं कि ये 22 साल इसमें लगते हैं, 22 साल में ये बन के तैयार होता है। और जो डिज़ाइन है इसकी किसने की थी, डिज़ाइन बोले तो एक तरीके से नक्शा, एक तरीके से इसमें इंजीनियरिंग का काम किसने किया था, उस्ताद ईसा खान ने इसका इंजीनियरिंग का कार्य किया था। और जो वास्तुकार थे, मतलब जो इनको बनाने का श्रेय दिया जाता है वो उस्ताद अहमद लाहौरी को दिया जाता है। तो उस्ताद अहमद लाहौरी और उस्ताद ईसा खान इन दोनों ने मिलके इसको एक तरीके से बनाने में बड़ा योगदान दिया था और बनाया ही था, योगदान क्या दिया था। और बाद में ये उन्नीस सौ तिरासी में क्या होता है, इसको यूनेस्को में शामिल कर लिया जाता है। यूनेस्को की एक मतलब एक हेरिटेज हेरिट मतलब विश्व विरासत सूची है जिसमें एक लिस्ट बनती है कि विश्व में ऐसी ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो अद्भुत हैं, जो अचरज हैं, जो मतलब एक अपने आप में एक अद्भुत नमूना है, अद्भुत एक इमारत है। तो उसमें जो शामिल होती हैं तो उसमें हमारा ये उन्नीस सौ तिरासी में ताजमहल को शामिल कर लिया गया है, क्योंकि ये बहुत ही खूबसूरत है, ये खूबसूरती का प्रतीक है, प्रेम का प्रतीक है। और ये जो है सफ़ेद संगमरमर का इसमें प्रयोग हुआ है। और ये जो सफ़ेद संगमरमर है ये मकराना से आता था। कहाँ से आया था? मकराना से आया था। भारतीय व ईरानी शैली का इसमें प्रयोग हुआ है, भारतीय और ईरानी शैली का इसमें क्या हुआ है, प्रयोग किया गया है। अब मयूर सिंहासन के बारे में देखिए। मयूर सिंहासन, इसमें क्या है, मोर का चित्रण है, यानी कि मोर का चित्र है। आप लोगों को मैं अगर जूम करके दिखाऊं तो देखिए इसमें क्या है, जूम करके आप लोगों को दिख रहा होगा। यहाँ पे क्या है देखिए, यहाँ पे देखना आप, मैं जब जूम करूँ तो यहाँ पे देखना ये चीज़ क्या है, एक चीज़ ये वाली चीज़ें, ये जो चीज़ें हैं यहाँ पे देखना आपको क्या है, दो मोर आपको दिखाई देंगे। तो इसीलिए इसको मयूर सिंहासन भी कहते हैं। मयूर सिंहासन कहते हैं क्या, इसका नाम ही मयूर सिंहासन है, इस पे मोर का चित्रण मिलता है ना। और इस मयूर सिंहासन को तख्ते ताऊस भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? तख्ते ताऊस इसको बोलते हैं। और इसका जो डिज़ाइन किया था, यानी कि इसका जो डिज़ाइनर था वो बादल खां था। मतलब इसको किसने बनाया था? बादल खां ने बनाया था। और ये जो था पित्रादुरा शैली में था, पित्रादुरा जड़ाऊ कला का इसमें इस्तेमाल हुआ था। पित्रादुरा जड़ाऊ कला यानी कि पित्रादुरा जड़ाऊ शैली का इस्तेमाल हुआ था। अब इसमें यूनानी देवता आर्फियस का चित्र मिलता है। क्या मिलता है? यूनानी देवता आर्फियस का चित्र मिलता है। एक मिनट इसको देखता हूँ मैं कहाँ पे इसमें चित्र है। यहाँ पे मुझे यहाँ पे कोई चित्र नहीं दिख रहा है, लेकिन इसमें जो बताते हैं कहाँ पे, यहाँ पे जो इसका ऊपर का वाला हिस्सा है ना, ये वाला जो हिस्सा है, इसमें यहाँ पे कहीं पे ये चित्र बताते हैं, मिलता है देखने को, लेकिन ये छोटा सा इमेज है, इसमें नहीं दिख पा रहा है।
तो यूनानी देवता हर्पियस का इसमें क्या मिलता है, एक चित्र मिलता है। और इसमें कोहिनूर हीरा जड़ा था। क्या जड़ा था? इस मयूर सिंहासन में ही कोहिनूर हीरा जड़ा था। और दिल्ली में ये है, ये कहाँ पे था? दिल्ली में था। और इसी को बाद में जब नादिर शाह आक्रमण करेगा ना, जब नादिर शाह आक्रमण करेगा तब इस मयूर सिंहासन को वो उठा के लिए चला जाएगा। वो मैं जब होगा आक्रमण तभी बताऊंगा कि वो नादिर शाह कब आएगा। अब दिल्ली का लाल किला, इसमें क्या है, दो दरवाजे हैं। और दिल्ली के लाल किले में दो दरवाजे हैं, एक तो पश्चिमी है, इसको लाहौरी दरवाज़ा कहते हैं, एक आपका दक्षिणी है, ये दिल्ली का दरवाज़ा है। लाहौरी दरवाज़ा मतलब वहाँ से लाहौर के लिए रास्ता होता है, और ये जो दिल्ली का दरवाज़ा है यहाँ पे दिल्ली के लिए आपका क्या है, दरवाज़ा है। यहाँ पे पूरी दिल्ली मतलब यहाँ से आप एक तरीके से ट्रेवल कर सकते हो। दीवाने आम व दीवाने खास ये दिल्ली में है, और ये आगरा के किले में भी हैं, मतलब दिल्ली के लाल किले में भी हैं और आगरा का जो किला है वहाँ पर भी हैं। अब दिल्ली के लाल किला में तो ये शाहजहाँ ने बनवाए हैं, आगरा के लाल किले में है मैंने बताया था अकबर ने बनवाया था। तो ये क्या है आपका लाल किला है, आपको दिख रहा होगा, ये हमारा क्या है, राष्ट्रीय झंडा है, ये हमारा क्या है, झंडा लगा हुआ है। और यहीं से क्या है, जो 26 जनवरी होती है या 15 अगस्त होती है तो सबसे पहले यहीं पे जाके जो भी प्राइम मिनिस्टर होते हैं वहाँ से आपका क्या करते हैं, राष्ट्रगान होता है और एक तरीके से सेलिब्रेशन होता है आपका 26 जनवरी हो या फिर 15 अगस्त हो। अब दिल्ली में ही आपकी क्या है, जामा मस्जिद है। क्या है? जामा मस्जिद। ये जामा मस्जिद जामा दिल्ली, जामा मस्जिद दिल्ली की, ये आगरा, ये शाहजहाँ ने तो बनवाई है। अब आगरा की जामा मस्जिद के बारे में बात करें तो जहाँ आरा ने बनवाई है, मतलब ये जहाँ, ये जो जामा मस्जिद है ये दिल्ली में ही नहीं है, ये आगरा में भी है। ये आगरा में भी आपकी क्या है, जामा मस्जिद है। और आगरा में जो जामा मस्जिद है वो जहाँ आरा ने बनवाई है। और आगरा में एक मोती मस्जिद है जो कि शाहजहाँ ने बनवाई है। और दिल्ली में भी एक मोती मस्जिद है जो कि औरंगजेब ने बनवाई है, क्योंकि हमने अभी पीछे बात की थी ना, की थी ना हमने बात। यहाँ पे क्या है, ये, ये देखिए मोती मस्जिद, मोती मस्जिद चूँकि आगरा में थी, और मोती मस्जिद जो आगरा में है वो तो शाहजहाँ ने बनवाई, लेकिन एक मोती मस्जिद दिल्ली में है जो कि आपकी किसने बनवाई, औरंगजेब ने बनवाई। तो ये बहुत अच्छे फैक्ट हैं, इनको आपको याद होना चाहिए, पता होना चाहिए। तो ये शाहजहाँ ने बनवाई थी आपकी जामा मस्जिद। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, शाहजहाँ का साहित्यिक योगदान देखते हैं। इसका जो राजकवि था वो कौन था, कलीम था, जो कि फारसी भाषा का था। क्या था? फारसी भाषा का था। कलीम आपका क्या था, फारसी भाषा का एक कवि था। और यहाँ पे जो अन्य प्रमुख कवि हैं उनके बारे में देखिए, जैसे कि बंशीधर मिश्र और हरि नारायण मिश्र, ये संस्कृत के कवि हैं, इनको भी आप देख लीजिए। सुंदरलाल और चिंतामणि ये हिंदी के कवि हैं। हमीद लाहौरी एक व्यक्ति हैं, एक कवि हैं, जिन्होंने एक रचना लिखी है, पादशाह नामा एक रचना लिखी है। क्या लिखी है? पादशाह नामा। ये शाहजहाँ के ऊपर लिखी है। शाहजहाँ को इन्होंने पादशाह नामा का एक तरीके से टाइटल भी दिया था। और इनके एक और दरबारी कवि हैं, क्या है, कबींद्राचार्य।
इनको क्या है, सरस्वती की उपाधि दी है और तीर्थ यात्रा कर इनका माफ़ कर दिया था। मतलब जो भी ये तीर्थ करेंगे उस पर कोई टैक्स इनसे नहीं लिया जाएगा। किनसे? कविंद्राचार्य से। और एक बहुत बड़े विद्वान आते हैं संस्कृत आचार्य जगन्नाथ, संस्कृत के महान पंडित, महान विद्वान आपके आते हैं जगन्नाथ, और इनको उपाधि दी जाती है महाकवि राम की उपाधि दी जाती है, महाकवि राम की। और इन्होंने गंगा लहरी और रस गंगाधर ऐसी इन्होंने क्या है चीज़ें लिखी हैं, ये इनकी क्या है रचनाएं हैं, तो ये इन्होंने लिखी हैं। तो ये आप लोगों को पता होनी चाहिए कौन कौन से इनके टाइम पे कवि थे, कौन कौन से प्रमुख कवि थे, कौन इनका राज कवि था। अब दिल्ली में इसने क्या किया था, एक कॉलेज का निर्माण कराया था इसी चीज़ को, शिक्षा के लिए। शिक्षा के लिए, क्योंकि ये शैक्षिक योगदान बड़ा इसका इम्पोर्टेंट रहता है, साहित्यिक योगदान में बड़ा इसका योगदान है, तो इसने कॉलेज बनवाया था। और इसका जो प्रमुख योगदान है वो इसके पुत्र दारा शिकोह का है इस काम में, जो साहित्यिक योगदान में है तो वो दारा शिकोह का बड़ा ही इम्पोर्टेंट रोल है और बहुत अच्छा रोल निभाता है दारा, दारा शिकोह। इसके बारे में पढ़ते हैं, दारा शिकोह के बारे में पढ़ते हैं तो इसका सामान्य परिचय आप लोग देखिए। ये शाहजहां का सबसे योग्य पुत्र था और शाहजहां चाहता था कि यही शासन पे आए, यही गद्दी पे आए। लेकिन होता क्या है, इनके बाद में शाहजहां के टाइम पीरियड में क्या होता है, एक युद्ध होता है। युद्ध क्या होता है, इनके उत्तराधिकारियों के बीच में युद्ध हो जाता है। जैसे कि शाहजहां, औरंगजेब, मतलब औरंगजेब है, मुराद है, और ये सारे के सारे आपके क्या हैं, आपस में ही लड़ते रहते हैं। अभी मैं आगे बात भी करूँगा। आध्यात्मिक गुरु इनके कौन थे? दारा शिकोह के मियाँ मीर थे। ये इनके कौन थे? आध्यात्मिक गुरु। एक हिंदू गुरु थे जिनका नाम लाल बैरागी था, और ये इनसे बहुत प्रभावित था, बहुत ज़्यादा प्रभावित था। और जो आपके आध्यात्मिक गुरु हैं मियाँ मीर, इनके बारे में क्या है, दारा शिकोह ने बहुत कुछ लिखा है, बहुत तारीफ़ की है मियाँ मीर की और लाल बैरागी की, तो इनको आप याद रखना। अब ये जो था दारा शिकोह, दारा शिकोह जो था ये अरबी, फारसी और संस्कृत का बड़ा ही महान विद्वान था। इसको अरबी भी आती थी, संस्कृत भी आती थी, फारसी भी आती थी, बहुत अच्छा विद्वान था ये। और ये जो था कादरी नाम से कविताएं लिखता था। किस नाम से लिखता था? कादरी नाम से कविताएं लिखता था। अब आप लोग एक चीज़ याद करने की कोशिश कीजिए, जब मैं दिल्ली सल्तनत पढ़ा रहा था उसमें मैंने एक व्यक्ति की बात की थी कि जो सिकंदर शाह लोधी है, तो वो बताइए किस नाम से कविताएं लिखता था। सिकंदर शाह लोधी, सिकंदर शाह, हाँ सिकंदर शाह लोधी ही होता है, सिकंदर लोधी होता है जो क्या है वो भी कविताएं लिखता है। तो वो किस नाम से लिख रहा था आप लोग कमेंट करके बताइएगा। फिलहाल तो मैं आप लोगों को बता देता हूँ क्या है, वो गुलरुखी नाम से कविताएं लिखा करता था। और अगर दारा शिकोह के बारे में पूछा जाए तो ये कादरी नाम से कविताएं लिखता था। क्यों? क्योंकि ये कादरी सिलसिले से संबंध रखता था। जो हमने सिलसिले पढ़े थे ना सूफी भी, सूफीज्म में, तो एक कादरी सिलसिला भी होता है जो कि अब्दुल कादिर जिलानी का होता है, तो ये उससे संबंध रखता था। अब एक जो इतिहासकार हैं लेन पूल, अब ये लेन पूल क्या है, इन्होंने अकबर को, इन्होंने क्या कहा है, दारा शिकोह को लघु अकबर कहा है, क्योंकि इसकी नीतियाँ वैसी थीं, ये किसी के खिलाफ नहीं था, ये मतलब हिंदू धर्म में इसका बड़ा ही इंटरेस्ट था। हमेशा मतलब कुछ भी ना कुछ भी ऐसा चीज़ें पढ़ता रहता, कहीं वेद उठा लेता था, कहीं पुराण, कहीं कुछ भी ऐसी चीज़ें पढ़ता रहता था। और उनका क्या करता था, फारसी में अनुवाद, कहीं किसी में अनुवाद, ऐसे ही करता रहता था। तो इसका हिंदू धर्म में बड़ा इंटरेस्ट था, इसीलिए इसको लघु अकबर की उपाधि दी जाती है, क्योंकि अकबर भी बड़ा एक तरीके से टॉलरेंस व्यक्ति था, एक तरीके से मैं बोलूँ तो धर्मनिरपेक्ष व्यक्ति था। उसको किसी भी धर्म में मतलब वो नहीं था कि वो किसी भी धर्म की वो करे कि ये ऐसा है वो वैसा है, उसको क्या है सबको समानता देता था। यही आपका दारा शिकोह भी करता है। अब शाहजहाँ ने इसको क्या बोला है, शाहजहाँ ने इसको बोला है शाह बुलंद इकबाल की उपाधि दी है। और इसकी जो पत्नी थी वो नादिरा बानो बेगम थी। तो ये बातें आपको पता होनी चाहिए, बेसिक बातें हैं सारी की सारी। कादरी नाम से कविताएं, अरबी फारसी का विद्वान, आध्यात्मिक गुरु मियाँ मीर, लाल बैरागी इसके हिंदू गुरु थे। और सामान्य परिचय में हम अभी और भी चीज़ें क्या हैं, यहाँ पे मुझे सामान्य परिचय नहीं, यहाँ पे मुझे यहाँ पे क्या लिखना चाहिए था, इसकी रचनाएं लिखनी थी। ये मैंने यहाँ से ये चीज़ कॉपी की है और यहाँ पे मैं लिखना भूल गया हूँ, क्या लिखना चाहिए था मुझे, अनुवादित ग्रंथ या इसकी रचनाएं लिखना चाहिए था। अब इसने फारसी में अनुवाद किया है, जैसे कि रामायण का फारसी में अनुवाद किया है, भगवत गीता का फारसी में अनुवाद किया है, योग वशिष्ठ का इसने फारसी में अनुवाद किया है। और बावन उपनिषदों, जो उपनिषद है ना, 108 उपनिषद हैं, कितने हैं, तो उनमें से बावन उपनिषदों का इसने सीरे अकबर नाम से अनुवाद किया है। किस भाषा में? फारसी भाषा में। सीरे अकबर, सीरे अकबर के नाम से इन्हें बावन उपनिषदों का अनुवाद किया है। तो कितने मतलब अब अनुवाद किया है तो बावन उपनिषदों को इसने पढ़ा भी होगा। बेसिक सी बात है, नॉर्मल सी बात है, लॉजिक सी बात है, जाहिर सी बात है। अब अन्य इसकी क्या है, जैसे इसने एक सफ़ी सफ़ीनातुल औलिया करके एक पुस्तक लिखी है। क्या लिखी है? सफ़ीनातुल औलिया करके एक पुस्तक लिखी है। एक मजमूल बहरीन जो इसकी मूल रचना है वो इसने लिखी है। तो ये इसकी क्या है, रचनाएं हैं। दारा शिकोह बड़ा ही मतलब क्या है, एक तरीके से धार्मिक व्यक्ति था और बड़ा ही इसको ज़्यादा मतलब राजकाज से कोई लेना देना नहीं था। ये बड़ा योग्य व्यक्ति था, लोगों के बीच में सामंजस्य बना के रखता था, लोगों के बीच में टॉलरेंस बना के रखता था। अब आगे क्या है, आगे देखते हैं शाहजहाँ के काल में चित्रकला। तो कला इसके बारे में थोड़ा सा ही जानेंगे, क्या है इसके प्रमुख चित्रकार और प्रमुख संगीतकार। चित्रकला व संगीत को देख लेते हैं। तो चित्रकार कौन थे इसके? मोहम्मद फ़कीर और मीर हाशिम, ये दो चित्रकार थे अकबर के, ए, अकबर बोले तो शाहजहाँ, शाहजहाँ के काल में मोहम्मद फ़कीर और मीर हाशिम थे। अब मैंने अकबर के काल में एक चित्रकार बताए थे आपको, दसबंद, जो बहुत प्रमुख आपके चित्रकार थे। और जो यहाँ पे एक व्यक्ति हैं संगीतकार, वो हैं लाल खां, इनको गुण समुंदर की उपाधि दी गई है। क्या?
गुण समुंदर की उपाधि दी गई है लाल खां को, तो ये बात आप याद रखना। अब कुछ अन्य फैक्ट हैं, जैसे कि आसफ खां जो था वो इसका वजीर था। किसका? शाहजहां का वजीर कौन था? आसफ खां था। आसफ खां ये कौन है? ये आसफ खां कौन है? ये आसफ खां वही है जो मेहरुन्निसा का भाई होता है आसफ खां, जिसको जहांगीर ने एक उपाधि दी थी जिसका नाम कुछ सामा करके था। क्या था? सामा करके कुछ उपाधि था, तो वो उपाधि दी थी, मीरे सामा ऐसे कुछ एक उपाधि थी उसकी। तो ये वही आसफ खां है, उन्हीं को वजीर बनाया था आपका शाहजहां ने। और महाबत खां जो था, जिसने जहांगीर के टाइम पीरियड में विद्रोह कर दिया था लास्ट टाइम में, जहांगीर को इसने क्या किया था, महाबत खां मतलब महाबत खां को आपका शाहजहां ने क्या किया था, खान खाना की उपाधि दी थी। और नूर जहां को दो लाख रुपए देके, नूर जहां कौन थी? ये नूर जहां कौन थी भैया? ये नूर जहां जो थी इसकी सौतेली माँ थी, क्योंकि इसका तो जन्म हुआ था जगत गोसाई के पेट से हुआ था, जगत गोसाई की कोख से हुआ था। और नूर जहां भी जहांगीर की पत्नी थी, तो ये सौतेली माँ थी। और इसको इसने क्या किया था, दो लाख रुपए प्रतिवर्ष पेंशन देकर इसको लाहौर भेज दिया था। और वहाँ उसकी सोलह सौ पैंतालीस में डेथ हो जाती है, किसकी? नूर जहां की। अब शाहजहां ने क्या है, सोलह सौ बत्तीस में अहमदनगर को मुगल साम्राज्य में मिला लिया था। क्या मिला लिया था? सोलह सौ बत्तीस में इसने अहमदनगर को मुगल साम्राज्य में मिला लिया था। तो शाहजहां के बारे में आप लोग इतनी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। अब आगे देखते हैं, आगे भी अभी चीज़ें हैं, जैसे कि उत्तराधिकार का भी युद्ध बाकी है। अब उत्तराधिकार के लिए युद्ध होगा, क्योंकि शाहजहां धीरे धीरे कमज़ोर होता जा रहा है। अब उत्तराधिकार में युद्ध किसके साथ होता है? जैसे कि दारा शिकोह जो कि पंजाब में था, शाह शुजा जो कि बंगाल में था, औरंगजेब जो कि दक्षिण में था, और मुराद बख्श जो कि गुजरात में था। अब इनमें से आप लोग देखिए कोई भी दिल्ली पे तो नहीं है ना, तो दिल्ली के लिए सारे के सारे युद्ध करेंगे कि कैसे भी शासन हमारा दिल्ली पे होना चाहिए। अब जो प्रथम युद्ध होगा वो धर्मट का युद्ध होगा और पंद्रह अप्रैल सोलह सौ अट्ठावन को होगा। अब आपको पंद्रह अप्रैल पता हो या ना पता हो, लेकिन सोलह सौ अट्ठावन का धर्मट का युद्ध तो पता होना चाहिए। और ये औरंगजेब के साथ होता है, औरंगजेब और दारा शिकोह। इसमें क्या होता है, औरंगजेब मुराद बख्शी है ना, ये इसको भी साथ में ले लेता है और औरंगजेब क्या है इसमें जीत जाता है, दारा शिकोह की सेना हार जाती है। यहाँ पे दारा शिकोह युद्ध नहीं करते हैं, दारा शिकोह अपनी सेना को भेजते हैं युद्ध करने के लिए, और क्या होता है वो सेना हार जाती है। फिर एक युद्ध होता है सामूगढ़ का युद्ध, ये आपका उनतीस मई सोलह सौ अट्ठावन का। देखिए पंद्रह अप्रैल, अप्रैल के बाद क्या आता है मई, अप्रैल के बाद तुरंत क्या आता है मई आता है। तुरंत ही इसने क्या कर दिया, अगले महीने में इसने फिर युद्ध कर दिया औरंगजेब ने, और दारा शिकोह को बहुत मतलब बुरी तरह से हराया, और इतनी बुरी तरह से हराया कि दारा शिकोह भाग गया। और दारा शिकोह को किसने पकड़वा दिया था, दारा शिकोह को मलिक जीवन ने पकड़वाया था। क्या किया था? मलिक जीवन ने दारा शिकोह को आपका क्या किया था? पकड़वा दिया था। और इसी युद्ध के बाद क्या होता है? इस युद्ध के बाद क्या होता है? औरंगजेब ने आगरा के किले में, आगरा के किले में शाहबुर्ज को, शाहबुर्ज में यहाँ पे क्या है, शाहजहां को बंदी बनाया था। यहाँ पे देखिए मैंने शाहजहां को लिखना ही भूल गया। इस युद्ध के बाद औरंगजेब ने आगरा के किले में, जिसका नाम शाहबुर्ज था, उसमें शाहजहां को बंदी बना के रखा था। यहाँ पे मैं ऐड कर दूंगा किसको बनाया था बंदी, शाहजहां को बंदी बना के रखा था। यहाँ पे मैं शाहजहां लिखना भूल गया। शाहबुर्ज में शाहजहां को बंदी बना के रखा था, ये बात मैं लिखना चाह रहा था। और मैंने समझा कि मैंने शाहबुर्ज लिख दिया है, मैंने मतलब तो शाहजहां लिख दिया है, और यही मुझसे मिस्टेक हो गई। तो यहाँ पे किसको कैद कर दिया था? शाहजहां को कैद कर दिया था इसी युद्ध के बाद। इस युद्ध के बाद औरंगजेब की आगरा में क्या होती है? ताजपोशी, क्योंकि ये क्या कर देता है, शाहजहां को तो बंद कर देता है और फिर अपना ये राज्याभिषेक करा लेता है। तो ये इसका पहला राज्याभिषेक होता है। किसका? औरंगजेब का। औरंगजेब दो राज्याभिषेक कराएगा। आगे मैं औरंगजेब की जो क्लास पढ़ाऊंगा उसमें मैं बताऊंगा। देवराई का युद्ध होता है, और देवराई का युद्ध यह भी सोलह सौ अट्ठावन में ही होता है। क्या होता है? सोलह सौ अट्ठावन में होता है। और दारा की इसमें क्या होती है? पराजय होती है। औरंगजेब इसमें क्या होता है? विजयी हो जाता है। औरंगजेब इसमें क्या होता है? जीत जाता है। और दारा इसमें क्या हो जाता है? हार जाता है। और शाहजहां की जो मृत्यु होती है, क्योंकि शाहजहां को इसने क्या कर दिया था? कैदी बना दिया था। तो कैद, कैदी बना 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 शाहजहां क्या होता है, वो घुट घुट के मर जाता है सोलह सौ छियासठ में। तो सोलह सौ छियासठ में, सोलह सौ अट्ठावन में उसको कैद किया जाता है और सोलह सौ छियासठ में क्या होता है, उसकी क्या हो जाती है, एक तरीके से डेथ हो जाती है। लेकिन इसका शासन जो रहता है शाहजहां का, वो कब तक रहता है? सोलह सौ सत्तावन तक ही रहता है, क्योंकि जो सोलह सौ सत्तावन आता है उसमें क्या होता है, इसके युद्ध चालू हो जाते हैं, इसके उत्तराधिकार के युद्ध स्टार्ट हो जाते हैं। तो ये वहाँ पर शासन इसका ख़त्म हो जाता है। ये जो मैंने पीछे आपको बताया ना कि ये पीछे जो मैंने आपको बताया ना कि ये यहाँ पे इस युद्ध के बाद आपका क्या होता है, इस युद्ध के बाद औरंगजेब ने क्या किया था, उसको कैद कर लिया था। और ये कैद तो कर लिया था, लेकिन शासन पे से जो इसका जो एक तरीके से प्रभुत्व था वो सोलह सौ सत्तावन में ही ख़त्म हो जाता है। अब क्या था, अब यहाँ पे क्या था, अब मैं यहाँ पे था ना, शाहजहाँ की मृत्यु सोलह सौ छियासठ में हो जाती है। शाहजहाँ की तीन बेटियाँ थीं। कहा जाता है कि शाहजहाँ की जो बेटी जहाँ आरा थी, ये अंतिम समय से, अंतिम समय में भी शाहजहाँ के साथ थी, शाहजहाँ की सेवा में लगी हुई थी, शाहजहाँ की सेवा कर रही थी, क्योंकि इसका ये बाप मतलब बूढ़ा था, तो उसको क्या है, उसकी सेवा में ये लगी हुई थी। कौन? आपकी बेटी क्या थी, जहाँ आरा।
और रोशन आरा क्या थी? ये औरंगजेब की जासूस थी, मतलब औरंगजेब के लिए काम करती थी ये। लेकिन ये बेटी किसकी थी? शाहजहां की थी। ये अपने भाई औरंगजेब के लिए क्या करती थी? एक जासूसी का काम करती थी। गौहन आरा, गौहन आरा इसी के जन्म के समय 1631 में मुमताज़ की मृत्यु हो गई थी और ये क्या थी? चौदहवीं संतान थी, मैंने आप लोगों को बताया था। और शाहजहां ने क्या किया था? सिजदा और पेबोस की प्रथा को ख़त्म किया था और चाहर सलीम, चाहर तस्लीम प्रथा एक शुरू की थी। एक प्रथा होती है चाहर तस्लीम की, तो उसको इसने मतलब सिजदा और पेबोस को तो हटा दिया गया था। सिजदा और पेबोस कौन सी प्रथा थी आपकी? मतलब घुटनों के बल चल के जाओ और जो आपका क्या बोलते हैं राजा है यानी कि सुल्तान है उसके कदमों को चूमो, ये कहती है आपकी सिजदा और पेबोस की प्रथा थी। इसने चार तस्लीम की, मतलब आप तस्लीम मतलब होता है एक तरीके से आप हमारा अदब करो, एहतराम करो, लेकिन हमारे पैर मत पड़ो, मतलब हमारे पैरों को मत छुओ, हमारे पैरों को मत चूमो, हमारे सामने घुटनों के बल चल के मत आओ। चार तस्लीम, आराम से मेरा अदब करो, इज्जत से अदब करो, ऐसी इसने प्रथा चलाई थी। तो ये था आपका क्या शाहजहां का इतिहास। तो कैसा लगा है आप लोगों को वीडियो बताइएगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दें और हमारे चैनल Mahan Sir को क्या कर दें, सब्सक्राइब कर लें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, Mahan Sir जो हमारा चैनल इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। अगर आप लोगों को पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ के लिए आप लोग हमारे इस चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, टेलीग्राम को, और आप लोग हमें सपोर्ट करते रहिए। आप लोगों का सपोर्ट अगर मिलेगा तो हम और बेहतर कंटेंट की तरफ जाएंगे और बेहतर कंटेंट ला पाएंगे। अगर आप लोग हमें सपोर्ट नहीं करोगे तो हमारा मोटिवेशन डाउन हो जाता है और मोटिवेशन जब डाउन हो जाता है तो फिर चीज़ें मतलब उस लेवल पे नहीं आ पाती हैं, चीज़ें उस एनर्जी से मैं नहीं ला पाता हूँ। मैं बहुत एनर्जी लाने की कोशिश करता हूँ, लेकिन आप लोगों को लग ही रहा होगा कि क्लास में कोई ख़ास एनर्जी नहीं मैं दिखा पा रहा हूँ। इसका एक ही कारण है कि जो रिस्पॉन्स है आप लोगों की तरफ से वो सही से नहीं मिल पा रहा है, और वो सही से नहीं मिल पा रहा है तो मेरी जो एनर्जी है वो लग ही नहीं पा रही है। तो आप लोगों से ये गुजारिश है कि आप लोग मुझे सपोर्ट करें, चैनल पे मतलब ज़्यादा से ज़्यादा क्या करें, व्यूज लाएं और ज़्यादा से ज़्यादा क्या करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट करें कि आपको कैसी लगती है। और फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।